सो दोस्तों, ये जो मैं अपडेट आपको देने वाला हूँ नेवी के न्यू vacancy के रिलेटेड, भाई ये सबसे बड़ा अपडेट तो है ही है। बाकी आप यूट्यूब पे पूरे सर्च कर लेना, ये सबसे बड़ा अपडेट मैं आपको सबसे पहले दे रहा हूँ। आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो, किसी ने इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाई है, लेकिन मैं सबसे पहले आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि भाई ये अपडेट आपके लिए सबसे बड़ी है। और भाई अगर मैं बोलूँ तो ये इस साल की सबसे बड़ी अपडेट साबित हो सकती है, क्योंकि भाई इंडियन नेवी की न्यू vacancy के रिलेटेड ये बहुत बड़ी अपडेट है, जहाँ की vacancy बढ़ी है। और भाई अब vacancy जो आएगी वो कोई छोटी मोटी vacancy नहीं आएगी, काफ़ी बड़ी vacancy आने वाली है। तो आपके जो भी डाउट्स थे वो आपके इस वीडियो में तो पूरी तरह क्लियर हो जाएंगे कि vacancy कब आएगी, किस डेट को आएगी, नोटिफिकेशन कब आएगा, और दोस्तों कि इस बार ऐसा क्या है जो पहले कभी नहीं हुआ। तो वो इस वीडियो में होगा कि इस अपडेट में मैं यही बताऊंगा कि इस बार क्या अलग होने वाला है। तो दोस्तों vacancy काफ़ी देर से नहीं आ रही है, तो हम सोच रहे हैं कि क्यों नहीं आ रही है, फंसी होगी या फिर और भी कई रीज़न हो सकते हैं। बट मैं कहूँ दोस्तों तो ये चलो अच्छा ही हुआ कि vacancy इतने दिनों से नहीं आ रही थी, क्योंकि अब vacancy जो आएगी दोस्तों वो बिल्कुल ही दोस्तों रिकॉर्ड तोड़ देगी इस बार, क्योंकि इस बार vacancy काफ़ी ज़्यादा आने वाली है और उसी का मैं प्रूफ आपको दिखाऊंगा। और ये क-, कोई फेक प्रूफ नहीं, जेन्युइन प्रूफ है, आप खुद ही सर्च करके देख सकते हो। लेकिन उससे पहले आपको जानना पड़ेगा कि आप सर्च कैसे करोगे। और भाई दोस्तों ये जो पद होने वाले हैं 12,317 पद होने वाले हैं, तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, क्योंकि भाई ये जो अपडेट है ना, दैनिक जागरण आप जानते हो न्यूज़पेपर, तो इस पर आप शक तो बिल्कुल नहीं कर सकते, तो इसी की अपडेट है। तो भाई ये अपडेट काफ़ी बड़ी अपडेट है, तो भाई वीडियो को अंत तक देखो, तभी आपको अच्छे समझ आएगा कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। और भाई अपने दोस्तों को पक्का शेयर करना ये वीडियो, क्योंकि भाई सबके लिए वीडियो इक्वली इंपॉर्टेंट है, क्योंकि तुम ही नहीं का-, बा-, बाकी कितने भी बच्चे जितने भी हैं ब-, काफ़ी वेट कर रहे हैं कि नेवी की vacancy कब आए, ताकि हम डबल ए, एस एस आर और एम आर का फॉर्म भर सकें। तो दोस्तों स्वागत करता हूं, वेलकम टू डिफेंस इन्फो। तो सबसे बड़ी अपडेट लेके आ चुका हूं दोस्तों। तो भाई अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को PLEASE SUBSCRIBE कर देना, क्योंकि फ्यूचर में कोई भी अपडेट आए तो सबसे पहले मैं आप तक पहुंचाऊं, जैसे कि ये अपडेट आपको सबसे पहले मैं पहुंचा रहा हूं यूट्यूब पे पहली बार। तो दोस्तों चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब पाँच बज के इक्कीस मिनट आपका टाइम हो रहा है, और फिर इतनी सुबह मुझे अपडेट मिला, इसलिए मैं दोस्तों वीडियो बना रहा हूँ। और भाई इतनी मेहनत कर रहा हूँ आपके लिए, तो प्लीज़ चैनल को डू SUBSCRIBE और भाई शेयर तो पक्का करना, बाकी लाइक और डिसलाइक तो आपके ऊपर है। बाकी मैं जानता हूँ लाइक तो करके ही जाओगे। तो भाई नेवी की अगर vacancy की बात करें तो ये आ जाती थी हमारी दिसंबर में, तो दिसंबर भाई आ जाती थी, लेकिन अभी जैन पास हो गया, फेब पास हो गया, उसके बाद मार्च की, मार्च भी अभी पास होने वाला है। तो vacancy का कोई नामो निशान नहीं है, लेकिन एक हिंट मिली है। हिंट क्या, सीधा लाइव प्रूफ आपको मैं दिखा दूंगा कि वो जो प्रूफ है भाई गवर्नमेंट की तरफ से प्रूफ है। हम सोच रहे थे कि इतने दिनों से vacancy नहीं आ रही है तो भाई क्या होगा, हमें प्रॉब्लम होगी। ऑफ कोर्स हमें प्रॉब्लम होगी, बट दोस्तों ऐसा आप सोचो कि सरकार ने रोक के रखी थी ये वैकेंसी, तो वो कुछ बड़ा ही आपके लिए प्लान कर रहे थे और वो जो बड़ा प्लान कर रहे थे वो जस्ट रिवील कर दिया है। क्योंकि मैं भाई नेवी की वैकेंसी के लिए सर्च करता रहता हूँ कि कब आएगी वैकेंसी, तो मुझे भाई जस्ट अभी ब्रांड न्यू भाई बिल्कुल नया ही अपडेट मिला, वही अपडेट आपको पहुंचाने जा रहा हूं। तो भाई अगर बात करें नेवी की वैकेंसी की तो वेबसाइट पे तो अभी तो फिलहाल कोई अपडेट नहीं आया है। आप वेबसाइट पे जाओगे तो आपको कुछ भी नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि भाई ये अपडेट अभी तक वेबसाइट पे इन्होंने अपलोड किया ही नहीं है। क्योंकि अगर भाई किया होता तो वेबसाइट पे शो होता। तो फॉर एग्जांपल करंट इवेंट में आप जाओगे तो करंट इवेंट में भी आपको ये नहीं मिलेगा अपडेट कुछ। यहाँ पे बस एमआर का भाई दिखाएगा मेरिट लिस्ट जो कि अक्टूबर 2020 बैच का है, ये मिलेगा आपको, और बाकी इसमें कुछ नहीं मिलने वाला। बाकी और अभी कई जगह सर्च कर लोगे, लाइक ज्वाइन एज में या फिर इनसाइड नेवी में या फिर ज्वाइन एज, कहीं भी आप सर्च कर लोगे आपको मिलने वाला नहीं है, क्योंकि ऑफिशियली यहाँ पे अभी तक नहीं दिया है, लेकिन जागरण न्यूज़पेपर आप जानते हो वहाँ पे दिया गया है। तो भाई पहले तो ये बच्चों का एक और डाउट था, वो भी साथ साथ चलो मैं क्लियर कर ही देता हूँ। ये डाउट था कि भाई जो डबल ए एस एस आर है उसकी वैकेंसी एक साथ आएगी और एम आर की अलग आएगी। तो भाई हाँ, ये ऐसा होता है और इस बार भी ऐसा ही होगा कि डबल ए और एस एस आर की वैकेंसी एक साथ आएगी और एम आर की जो वैकेंसी है आपकी अलग आ सकती है। तो भाई इसमें कोई डाउट नहीं है कि एक साथ आएगी कि अलग आएगी, इसमें टेंशन लेने की तो बात ही नहीं है। एक साथ आए चाहे अलग अलग आए, भाई वैकेंसी आएगी तो बम्पर आने वाली है इस बार, इतना मैं आपको कह सकता हूँ। तो चलो आपको सीधा दिखाता हूँ। सो दोस्तों ये जो रिपोर्ट है ये रिपोर्ट है जागरण न्यूज़पेपर की। तो भाई आप जानते ही हो Dainik Jagran one of the best newspaper India का है। तो भाई इस रिपोर्ट में देखो रक्षा मंत्री ने का, क्या कहा है कि देश के तीनों सेनाओं में एक लाख से ज़्यादा पद रिक्त। भाई तीनों सेनाओं यानी कि आर्मी, एयरफोर्स और आपका नेवी, इन तीनों को मिला के करीबन एक लाख से ज़्यादा पद खाली हैं। तो भाई इसीलिए बोल रहा था कि बम्पर वैकेंसी आने वाली है। तो भाई इस पार्ट को ना बिल्कुल अच्छे से देखना, क्योंकि इस पार्ट में दोस्तों मैं आपको अच्छे से डिटेल में बताऊंगा जो रिपोर्ट ये कह रही है, और लास्ट में आपको ये भी बताऊंगा कि आप इस रिपोर्ट को कहाँ पे पढ़ सकते हैं, कैसे पढ़ सकते हैं, क्योंकि आप भी तो पढ़ना चाहते होगे ना कि ये भाई है कहाँ पे, ये ट्रू है कि फेक है। तो भाई ये ट्रू तो है, वो भी आपको प्रूफ तो मैं दे दूंगा जाते जाते। सो देखो दोस्तों इस रिपोर्ट में क्या कहा जा रहा है। तो इस रिपोर्ट में आपको सीधा सीधा आपको लिखा मिल जाएगा कि भाई थल सेना में ही अकेले 86,000 पद खाली हैं। उसके बाद भाई अब आपको डिटेल में बताता हूँ। नौसेना में अधिकारियों के स्वीकृत पदों के मुकाबले स्वीकृत यानी जितना पद होना चाहिए उससे एक हज़ार चौवालीस पद, जबकि नेविक ये भाई किसका है, नौसेना के अधिकारियों यानी ऑफिसर्स का कितना है 1044, ये सिर्फ ऑफिसर का है। अब जो कैडेट होते हैं, फॉर एग्जांपल एयरमैन होते हैं, सेलर जो होते हैं, वो कितने हैं, उसके लिए है 12,317 पद खाली हैं। तो ये है भाई जो मैं आपको बता रहा था पहले ही स्टार्टिंग के वीडियो में, तो ये वही है। तो बिल्कुल न्यू रिपोर्ट है भाई, तो इसके हिसाब से 12,317 पद खाली है, मतलब कि जो इस बार vacancy आएगी, अब vacancy अप्रैल में आए चाहे मार्च में आए, जब भी आए, लेकिन इस बार vacancy जो आएगी बम्पर vacancy आएगी और ये सारे रिकॉर्ड तोड़ने वाली है। और भाई इस बार आपके जो सिलेक्शन का चांसेस है वो भाई मैं बोल रहा हूँ 90% प्लस होने वाले हैं, क्योंकि भाई जब अब, अब तक हम बात करें तो 3500, 3000 के आसपास डबल ए एस एस आर की vacancy आती थी, लेकिन इस बार भाई 12,000 आ रही है। तो आप ही सोचो कि कितना आपके चांस है। अब इसके रीज़न क्या क्या है, अब ऐसे ये भी नहीं बोल रहे हैं क्योंकि भाई कोरोना में इतने, अ, सैनिक मरे हैं, वो एक रीज़न हो सकता है। उसके बाद दोस्तों और रीज़न क्या है, और भी बहुत सारे रीज़न होते हैं। अ, फिर ये जो निर्देश है भाई, आत्महत्या की घटना, बहुत सारी, मतलब बहुत सारे रीज़न है, उससे हमें तो मतलब नहीं है यार, हमें उसमें ध्यान भी देना नहीं है। हमें बस ये है कि हमारी vacancy आ रही है और इतनी ज़्यादा आ रही है कि पूछो मत, करीबन 12,000। सोचो आप 12,000 का एक्सपीरियंस आपको मिलने वाला है और आप फाल-, आप भाई इतना ज़्यादा vacancy होगी तो आपके चांसेस कितने होंगे। तो अब मैं बता देता हूँ दोस्तों कि आपको ये देख कैसे सकते हो, ये जो रिपोर्ट मैं आपको जागरण का दिखा रहा हूँ आप कैसे देख सकते हो, कहाँ से देख सकते हो, तो चलो बता देता हूँ। सो दोस्तों देखो, आपको सर्च क्या करना है, आपको सीधा यहाँ पे सर्च करना है कि सेना में 1 लाख, अ, पद खाली। ये आप सर्च करोगे दोस्तों तो आपको देखो नीचे मिल जाएगा, ये तो मिल जाएगा कि रक्षा मंत्री ने क्या बोला, ये ब्रीफ में मिल जाएगा बिल्कुल। अब ये ब्रीफ में मिलने के बाद अब आपको क्या करना है, इसी के नीचे आप जाओगे तो जागरण की वेबसाइट है, यहाँ वेबसाइट खोलो और आपको वो जो मैंने आर्टिकल दिखाया आपको डिटेल में मिलेगा, तो यहाँ आप जान सकते हो। तो भाई ये बिल्कुल जेन्युइन है, अब तो आपके सामने भी आ गया। तो बिल्कुल एक दिन पहले, मतलब कि आज रात के 12 बजे ये रिपोर्ट आई होगी। तो दोस्तों मैं 5 बजे वीडियो बना रहा हूँ, सबसे पहले अपडेट दे रहा हूँ। तो भाई चैनल को PLEASE SUBSCRIBE करो और शेयर तो पक्का करना, क्योंकि भाई ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए और आपके दोस्तों के लिए। तो भाई चलो अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए Jai Hind Jai Bharat.